गीता जी धाय नंबर 15 के स्लोक नंबर 23 में उस परमक्सर ब्रम सचीदा नंद घन ब्रम के पाने की विधी बताई है उसमें तीन मंतर जाप करने पड़ेंगे आपको ऑम तत सत इती निर्देश है ब्रमन तेरी इधा समरता है उस ब्रमन मハハन सचीदाद घन ब्रम यानि प्रमक्सर ब्रम को पाने की विधी तीन मंतर के जाप करने का निर्देश है नंधिं इल्स निर्देश है निर्देष माने उसका। तरफ संकेत भी, निर्देष भी और आदेष दोनों होते है। इसके अतरिक्त कोई मंतर जाफ नहीं करना। इन मंतरों के अतरिक्त दो जाफ तुम कर रहे हो। summertime ये हैं और साथ मंतर जो आपको परफर समें दियी जाते हैं। पर्थम जाप के अंदर इनके अतिरिक्त कोई भी अन्य जो जाप आप करते हो तो सास्तर विजी को तायक कब वनवाना आचड़ है और उन सात मंत्रों में से कोई एक जाप भी कहीं कोई कर रहा है तो भी सास्तर विजी बुरुद है अब जैसे गाड़ी है मोटर गाड़ी है कार गाड़ी है उसके सभी पार्टस है और उनी से मिलकर वो गाड़ी बनी है उन में से कोई एक पैया निकाल ले वील और उसको लिय जारा, गुमारा है आचशी चलारा, रो कहे मैं भी कार लिय फिर रहा हूँ वो मूरख बना रहा है नसेम है या कतिव उल्लू है उसने देखी निगाड़ी कैसी होती है या बकवादी आदमी है तो ऐसे ही इन साथ मंत्रों जो पर्थम आपको दे जाते हैं उनमें से कोई एक मंत्र को अलग से कोई जाप कर देता है कोई दो देता है अलग से वो विधी उनकी ठीक नहीं है तो वो समझो सास्तर विधी रहित है वो गाड़ी नहीं है जानी सभी मंत्र नहीं है दूसरा उधारन ये समझो कि जैसे कोई औसधी बनाई जाती है उसमें पांच-छे जड़ियां डाल दी जाती है उन में से कोई एक जड़ी को खावाय गात हुआ रोग नासक नहीं होगी जो सभी जड़ी मिलकर जिस रोग का नासक करेंगी तो ऐसा समझना जिस परकार जो ग्यार नहीं था मैं और कोई भी संत कोई भी हमें मंत्र दे देता था हम उसी परासरीत हो जाते थे और अपना सरदा से लगे रहते थे उससे जीवन विर्थ होता था क्योंकि वो सास्तर भी जीता के मनमानी पूजाएं थी तो अब ये परसंग आता है कि सत्गूर सरण में आने से आई टले बला और ज़े मस्तिक में सूली होगा का टे में टल जा अब ऐस साथ ये सही मंतर मिल जाएं जैसे ओम तत सत ये तीन मंतर का जाप है इसमें ओम और तत मिलके हैं तत ये गुपत हैं कोड़ वर्ड हैं और सत भी गुपत है ये भी कोड़ वर्डों है तो ये दास के अतिरीक तिन कोड़ वर्डों को कोई ना तो बता सकता और यदि इस दास से ये ग्यान प्राफ्ट करके कोई उपदेश प्राफ्ट करके स्वेम कोई आगे ये मंतर बता रहा है कोई नाम देने लग भी जाता है तो वो अधिकारी ना होने से डुपलिकेट लाइसेंस बनावागा, तो वो स्वेंबी दोसी होगा, और जो उससे बनवा लेंगे, उससे नाम ले लेंगे, वो भी दोसी होगा, उनका जीवन मरत होगा, तो इस दास के तरक, ना कोई अधिकारी है, ना इसका कोई आज तक जानता था, इस ओम तत और सत का, ओम तत सर्वजिनिक है, ओम तो सीधा ये सरपुरुष का जाप है, और तत ये अकसर पुरुष का जाप है, और ओम और तत ये कोड़ वर्ड है तत, अलग मंतरी, तो उन तीनों के मिलने से ही प्रमक्सर ब्रम की प्राप्ति होगी यानि पूर्ण मौक्स होगा और कोई भी मंतर जो कोई भी संत देता है वो व्यर्थ है ये सब सास्तर विदीता का मनमाना आचरन है ये यूजलेस इन से कोई लाप जो आप परसंग चल रहा था कि जैसे थोड़ा बहुत कोई पुन आधी आप कर देते हो पक्सियों को दाना डाल दिया कोई दरमसाला बनवा दी कितब प्याओ लगवा दी कई पक्सियों को दाने ड दाल दिये और सास्तर विदीता का मनमाना नाम जाब तुम कर ही रहे थे तो आप सोत रहे थे हम बहुत कुछ कर रहे हैं और साथ में एक विद्धान ये भी है प्रभू का कि जैसे करम करेगा वैसा ही फल मिलेगा दूसरी तरफ गीता जे दैनमर शोडा के शलोक नमर तेईस और चौबीस में सफष कर दिया सास्तर विदीता का मनमाना आचन करते हैं उनको नहीं तो कोई सुख हो सकता ना उनकी गती हो सकती और ना ही उनको किसी परकार का कोई और लाब होना ना उनकी कोई सिधी प्राप्त हो सकती तो यूदलस वा इन तीन ने कामों के लिए हम भक् प्राप्ती हो अब जैसे इस परकार के जो मनमुखी दान धर्म आपने करते रहे वो गीता अनुसार विर्थ हुए और गीता जी में एक और परमान है कि जैसे करम कोई करेगा वैसा ही फल मिलेगा वो विधान है उसके आधार से आपको फिर उसका क्रेडिट मिलेगा वो कैस कैसे मिलेगा सास्तर भी जीता का मनमान आचन करते रहे दान पुन भी करते रहे वो कैसे मिलेगा जैसे आपने देखा होगा कुटे इन दनवान लोगों के घर पर पाले जाते हैं उनका अलग से एक रूम होता है कक्स और उस में कुलर लगे होते हैं एस ही लगे होते हैं उस तिन चर-चर बार Hayes थार एक मेटियु को आकर कम उसकी बेडिकल दाँस करता है कुते की और उस वत्व later का राइवर होता है मन उससे गाडि में भठााकर ले जाता है उसको जोसका मालिक कहलाता है और मालक की शीट पर बैठता है कुता उसका और मालिक ड्राइवर है और कुटा मालिक है पीछे बैठा गाड़ी है और सेर सपटे करता देखता जार है खिड़की मा गई दर दर से अब उस पुन्या आत्मा ने उस बोरी आत्मा ने कभी कोई दान पुन्या ऐसे किया था मनमुखी साधना से उसका जैसे करम करेगा वैसा फल तो मिला उस अधार से उस भी धान से लेकिन वो पून उसको मिल गया कुटे के जीवन में अब वो पून कुटे के जीवन में मिल गया उसको सारे सुख दे दिये जो आम विक्ती को भी उपलब्द नहीं है मुनस को भी और उसके सारे पुनों का उसमें सारा इसाब कताव करके खतम कर दिया बरबाद हो गया अगला जना मिलेगा सूर का उसमा कोण सूविदा देगा उसने तो इस परकार हमने प्रमात्मा के इस विधान को जानकर अपने करम बनाने सुब और मुक्स प्राप्ती का प्रियतन करना है अभी तक हमें किसी ने सत्मारग नहीं बताया ना ये तत्व गयान बताया ठीक है प्रमात्मा बक्ती की प्रेड़ना ये सब बेस दन सभी दे दिया करते हैं लेकिन जिन के पास वो औस्दी है नहीं और बोर्ड लगा दिया प्रियम है तो पुना अत्मों अब आपको ग्यान भी सही मिल गया और समाधान भी ओके सास्टर नुकूल है जो दास आपको बताएगा तो अब ज्यादा देर लगाने की आप सकता नहीं है जिन को नाम मिल गया वो तो अपना अनद ले और अन्ने को भी समझाने की चेश्ट हो जाओगे क्योंकि हम सभी एक ही परमात्मा की संतान हैं और हम भी उसी सथी थी मते पहले जब तक हमेगान नहीं हुआ और फिर ये सादना ना मिलने से ये बगती ना मिलने से परमेश्वर की सरन ना मिलने से हमारे उपर कितनी आपदायानी थी उसे भी आप पर इचित हो तो फिर आप सब को बताने की चेश टा करो, मानने ना मानने, वह कोई बात नी, आपका कर्जो बनहे एक लिए इक एक वचेड चाड दुरूर करें, उसना सम्झाहने की चेश्टा करें, और भक्ती बता आप प्रेम से, जए आपको बुरा भी बोला काली निमाने, आपका फरज पूरा हुआ, आप ने उसको परमातुमा का संदेश वा चठी दे दी, अब वो मनने ना मनने, वो फिर खुद ज संसार में, और अब करके रहा था, अब धरमराज के यानि नय अदीश के पास जाकर तूसको खड़ा कर दिया जाता है, अब नय अदीश पूचता है कि बोल वाई, देखा तेरी गठडी खोल, क्या कमा के लाया तू, वो तूसके पास भी होता है, सारा कुछ, तूसको पता चल जाता है कहां, मुझे भूल होगी, अब वहाँ ये पराणी एक बात कहता है, ये क्या कहता है, कि ये वगवन वहाँ जाके हमें भूल पड़गी, क्योंकि जब ये पराणी संसार में आता है, उससे पहले इसको सब जो है, बता दिया जाता है, कि तो पीछे भी बहुत द जनम बेगाड चुके है हमनुसके और अब के फिर तरह दाव लगया है अपने सत्थ साधना करना, प्रमसंद की खोज करना, और सास्तर उनकुल साधना करके अपना जीवन सफल करना, तो यह यही सोच कराता है, मा के गरब में भी इसको याद रहती है, यह बगवान गलती बनी सोबनी, आगे कभी गलती नहीं करूँगा, आपकी भगती करूँगा, एक बार मुझे इस गंद से निकाल दो, मा के गरब से बाहर कर दो तो वहां ते इसको याद थी, जब यह हाँ आती तीनों गुणों का एक दम पर बाव हो गया, तीना गुण मैं भी बाया का, यह फिर भी आचेत हो गया तो इसको नए सरे से जो जैसी पढ़ा इपढा देता उसी तरह शुरू कर देता है तो फिर प्रमात्मा अपने सिर पर बाहर नहीं रखते अपने सिर उलाणा नहीं रखते वो भी किसी ना किसी मादम से कोई संदेश उस तक पहुच वा कर छोड़ते है अब जगे जगे चैनलों पर चल रहा है पूच तक बाटी जा रही है भगते भेन भाई आपस में जो मिलने वाले उन से भी जर्चा कर रहे हो तो उस तक संदेश पहुचा दिया आपने अब वो वहाँ जाकर के ये कहता है दरमराज के दरवार में जब यहां लुट पिट के चला जाता है बगती ना करके और कहने से भी नहीं मानता है तब वो एक बात कहता हो जाके यह भगवान हमने पता नहीं चला है हमारे को किसी ने बताया नहीं बगती कर लिए आप उसकी वो फिलम चलाई जाती है क्योंकि एक फिलम था हमारे अंदर code word domain deposit होती है जो करम हम दिन रात करते है और उसकी एक copy भगवान के पास पहुंच जाती है fax हो जाती है यहां से वो email हो जाती है और भगवान के पास वो copy होती है उसको चला कर दिखा देता उसकी cd को अकले तु क्या कह रहा है कि मेरे को किसी ने बताया नहीं देखिये भगत ये बहन क्या कहरी है तुझे और तू क्या कह रहा है कि किसी ने देख्या बगवान पेरे पास समय नहीं है तो फिर वो निची गर्दन कर लेता है आप प्रमात्मा कहा तो था इसे तो पुन्यात्मो ना ताप कैसे रूलाना रहे बगवान भी इस बात में उराने मनी आता अब टेश्टा करो मनाने की कि उसके उपर पहर टूटेगा तो परमात्मा महाँ से भेज देता है कि चल नरक मजातो तो इस परकार ये पराणी वहाँ जाकर समझ पाता है कि मेरे से गलती बनगी तो फिर क्या बने वहाई आच्छे दिन पाच्छे गए और गुरू से किया नाहेत अब पस्तावा क्या करा याद चड़िया चुकी खेत तो पुन्यात्मा हूँ आपका सोब आगे है कि आपको परमात्मा का यू मारग मिला और इस पर खरया उतरना है अपने ये बातें कैन सुन की नहीं कर पाड़न की है अब फिर एक परसंग चला था कि सत्गुरू सरन में आने से आई टलैवला और जब भागे में मर्तु दंड हो सूली हो वाकाटे में टल जा पहले मर्तु दंड दिया करते थे एक गोल चकर सा होता था और उसके बीच में एक सुराक होता था और उसके उपर उस विक्ती को बांद दिया जाता था गोल चकर के उपर और उसके नीचे सुराक से एक भाला निकलता था बहुत तेज नौक वाला और उस व्यक्ति को वहां विवस कर दिया जाता था उस बांद दिया जाता था और जब तक वो दीरे दीरे उसको छोड़ दिया जाता था वो अपने प्रैसर से अपने आप नीचे आता था वेक्ति तो हल्टा हल सकता नहीं था और वो भाला उसके नीचे से और धीरे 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 शिर्मे से निकलता था उसको सूली तोड़ना कहते थी वो मर्तु दंड ऐसे दी जाती थी तो यहां पर मात्मा कहते हैं के संत सर्ण में आने से आई टले बला और जे मस्तिक मसूली होवा का टेमेट लिजा आपने रगवेद मंदल नमबर नो और शुक्त नमबर एक का मंतर आठ और नो में बहुत बार दिखाया है फिर आने पर समय आने पर दिखाएंगे उसमें क्या लिखा है कि वो परमकसर ब्रमपूर्ण परमात्मा ये वेद ग्यान दाता भी वही है जिसने गीता ग्यान दिया ये सरपुर्ष है तो सरपुर्ष कह रहा है कि वो परमात्मा तीन परकार से स्रीर धार करके लीला करता है तीन परकार के प्रमात्मा के स्रीर की इतनी सोभा है जैसे एक रॉमकूप में करोड सुरिया मिला दे करोड चंदरमा तो भी प्रमात्मा के एक रॉमकूप की रोशनी अधिक है और वो ट्रीपल रोल करता है ट्रीपल और दूसरे परकार का स्रीर वो धहन करता है जैसे परतेख युग में एक नौजात सिसू का रोप धहन करकर है और उसका विद्धान है कि वो सरोवर के उपर वहाँ प्राकर के प्रगट होता है कमल के फूल पर और वहाँ से कोई नी संतान जो पहले से संसकारी होते हैं जिन अच्छी आत्माओं को प्रमात्मा के मिलता है जैसा रेगवेद मंदल नी, सुक्ट नी, चाषि के मंटर चबएस, हटाइस में रेगवेद मंदल नी, सुक्ट नी, बियासी के मंटर एक, दो, तीन में और विन एक स्थानों पर यही परमाण धिया है कि वो प्रमात्मास गती करके आता सत लोग से चल कर आता है और वहां से चल कर यहां अच्छी आत्माओं को पराप्त होता है तो उन अच्छी आत्माओं को मिलता है कमल के फूल सी सुरूप दाड़ करके छोटे बालक का नवजाद सी सुका और फिर वो धीरे धीरे जब बड़ा होता है तो फिर उसी थोटे ही समय से यानि जो पैरन चलन लग जाता है उसी समय से वो बोलना शुरू कर देता है और अपने ग्यान का परचार सुरू कर देता है ये ता उसकी दूसरी सती थी विली ला करने की यानि डबल रॉल अब ट्रीपल रॉल कॉन सा है कि वो प्रमात्मा कहीं भी कभी किसी सादो संत के रूप में परगट हो कै और कुछ समय अतीथी की तरह रुकता है ये दोनों सतीथी जो सेकंड और थर्ड टाइप की हैं ये अतीथी रूप की ही होती हैं कुछ समय आते हैं या पर तो तीसरे परकार की जो लीला वो प्रमात्मा करते हैं उस लीला के करते हुए प्रमात्मा कहीं किसी नगर के बाहर गाओं के बाहर एक कुटिया चाकर रह रह रहे थे और प्रमात्मा वहां से निकल जाते थे क्योंकि पहले आद मुरतमान की तरह कोई ये ऐसा कोई सादन तो था नहीं वे किता है वेरिफाई करने ये संथ कहा रहता है जैसे आप तड मॉबायल हद दो मेंट में पता कर सका है ये वादमी कहां से आयर कहां का रहने वाला जो अपना डिस्त बता जेता है तो ऐसे प्रमातमा कवीर देवजी पुरुन प्रमक्सरब्रम वहाँ एक उटिया चा कर रहते थे और वहाँ एक महिना रुकते थे फिर कहते थे भी मैंने दूसरे वहाँ पर भी मेरा एक आसरम है मैं वहाँ भी जाता हूँ एक एक महीना सबी आश्रममा मंत रुखता हूं तो मुझे यहां आने मैं आपको एक महीना ही दे सकता हूं तो वो एक महीना जब आते थे तो वहां जैसे भी बीस-तीस भकत उनके सिस थे ऐसा च्छोटे-छोटे गाउं होया करते को चालिस गर का कोई पचास गर होते थे किसी में जो फड़ियां सी होती थी पराने सुम्हें बाते तो उस समय वो परमात्माओं वहां एक महिना आकर एक संत वेस बुसा मरहा करते थे उपदेश देते थे उनका कल्यान करते थे बड़े द्यालू हैं वो जगर आकर अपने पुन्हात्माओं को संभालते रहते हैं और उनसे सुब संसकार बनवा जाते थे उनको ये तो पता था कि ये लोग अभी ग्यान को नहीं समझ सकेंगे क्योंकि तत्व ग्यान तो सद्गरंथों इसके आधार से ही सामने आएगा तो प्रमात्मा कल्यों के भी इस प्राइम टाइम आपको पहुचाने के लिए रह रह कर कहीं कहीं मिलते रहती और आपके पुन्ह करवा जाते थी जिसे आपको मनुस्ष्रीर भी मिलता रहा तो ऐसे ही प्रमात्मा वह लिला कर रहे थे उस नगर के दस बीस तीस जितने भगत थे पंदरा थे या बीस थे उन्होंना पहुचान वो जब संतजी वहां आते थे एक दो उनका सिस होता था तो उन सब के भोजन की विस था उन्होंने अपनी पारी बांद राखी थी टरनवाइज करते थे जैसे एक दिन एक प्रिवार भोजन कराएगा सब को सुबह भी शाम भी और अगले दिन दूसरा प्रिवार कराएगा उपदेशी नेक्ष्ट दे दूसरा कराएगा तो ऐसे किसी एक भगतमती की पारी आगी और उसने खीर बनानी होती है क्योंकि गुर्देव का बहुत दिनों में जो हदाव लगया हमारा अपने सेवा करने का बढ़ी आफोजन बना कर ले जाते थे तो खीर बनाना निवारिये था उसका दूद फट गया अब दूद फट जाने से चिंतित हुई उसने देखा एक पडौस के अंदर एक भेहन है विद्वा है नाम उसने उपदेश नहीं ले रख्या था उसके पास गाएं थी दूद था उसके पास गई अब जाते ही कोई वस्तु मांगनी होती है ते एक उफचारिक वारता प्राहरम होती है कुसल मंगल पूछा जाता है वो बहन गई उसने आदर सत्कार से बठाया कि बैठ जा बहन तो उस बहन ने पूछा जो उपदेशी थी कि बहन कुसल हो वर रोने लगी वा बहन जो का दुख अभी तक नहीं भूल पाई थी इकलोता पूतर है सोचा था कि इसको पाल पूस कर बढ़ा कर जूंगी भूल पड़ेगी दुख की अब यो ऐसा नालाइक हो गया सराब भी पीवे बीडियो का पीवे मेरी मानता ना कती और सारा दिन पता नहीं कहां रहता है ना को क्यों काम करता यूं कहकर वो रोने लगी तो उस बहन ने कहा कि जो उपदेशी थी कि बहन बात सुनो आप यहां सारा दिन चिन्ता में रहती हो आप कुछ देर हमारे साथ सत्संग में चला करो गुरू जी सत्संग करते हैं इस दिन को यानि गंटा दो गंटा डेली सत्संग करते हैं चार बज़ेशी तू चला करें तो वो कहन लगी बेन मैं नहीं जा सकती सत्संग में क्यों नहीं जा सकती क्योंकि पहले तूम्हें विद्वाई और यह धी मैं घर्थ से बाहर जाओंगी तो सबकी नजर मेरे उपर होती है यह कहां जा रही है और तुम्हारे तो पती है बेहन तुम्हे तो कोई टोक नहीं सकता मैं नहीं जा सकती तो उस बेहन ने काफी कुछ समझाने की चेश्टा की नहीं माननी वा फिर प्रारतना की कि बेहन ऐसे ऐसे मैंने अपने गुरुदेव काज आहार कराना था मेरी पारी थी, मारा दूद फट गया, खराब हो गया और दूद दे दे मुझे, तेरा उदारा दे दूँगी, कल दे दूँगी मैंने खीर बनानी है तो उस बेहन ने दूद निकाल गया, वाल्टी में रखी रखा था, नू का नू उस सारा का सारा उसके पातर में डाल दिया, अक ले जावे अब अब देसी बेहन ने कहा कि कुछ तो रख लेतू वक ना, सारा ले जाए और मेरा भी पुनम लाग जागा किता है अब इस बात से वो भी बड़ी प्रभावित हुई, वो बहन उपदेसी थी कि इस तरह तो मैं भी दूद ना दे सकती है, मैं तर नाम ले रही सूंदी इस तरह इसने या तो है तो पुन्यात्मा, पर बिच लगी है यहाँ बिना गयान के तो वो दूद लेगी खीर बना कर संत्वक्तों को खिला दिया, अपने आत्मों यहाँ से सुब करम शुरू होगे उसके अब उस बहन ने सोचा उपदेसी ने कि यहाँ अच्छी आत्मा जब इसका इतनी सैक्रिफाइस इसके अदर इतना यह इमत करती है इसन सारा दूद निकाल कर दे दिया, आप भी नहीं रखा, तो फिर वो धीरे धीरे वहाँ जान लगी उसको तर्चा सुनावे बेवे न्यू है बगवान की बक्ती कि कथा दो सुचंग में सुन कर जाती उसके पास तर्चा कर दे बद्द स्मेंट, बीस्मेंट, दे साथ गंटा गंटा वड़ा खूब सुनन दागी दीरे दिर्वा दो, दो, तिन, तिन, गंटे सुन जान लगी फिर प्रारतना के लिए उस बहनने के आप ना मिलो वहार हो गे ता आपकी टेंसेन भी खतम होगी दिमाग में हर दिपसे में आपके यही बात बनी रहती है आपका जीवन का उदे से ही खतम हो चुक्या है जिस तरह आप सोत रहे हो, आख हाँ, बिलकुल हो चुक्या है मालक कहते हैं, सोचल सीदर मैं करूँ अपने जन के काज और कहते हैं, कभीर कमाई आपनी कदेन निस्पलजा साथ समंदर आड़े पड़वा मिलायागा हुआ वो पौन उसने सुरू किया था, उसी का परतीफल मालक ने देना सुरू किया उसके अंदर प्रेड़ना की, करे करावे साई आमन में लेर उठा अर्दा दूसर दर जीव का वो आप बगल हो जा वो बहन कहन लगी, बहुत चलूँगी तुमारे साथ सत्संग तो जुरू शुन काओंगी, नाम तो मैं ले नी सकती दिन में सत्संग था, तो वो चली गई सत्संग शुरूने के बाद बुन्यात्मा पर फिर कहां रुख जाता है वो कहन लगी बहन मने तो नाम दिला दे, मैंने तो खाम का जीवन वर्थ कर दिया ये डले डोल, ये सारे, बता के खट्टा मैं इस जीवन में जवान वस्था में पती में एक पूत्र पास करी थी, आज ये पूत्र आथ ला रहा इसकी चंता मेरे मन से निकलती नहीं, और मैं तो नाम लूँगी पीछा चुटवाओंगी, जनम और मनने के चक करते हैं, ता संग जनम होगे दके खाते हैं नजसा गुरू जी बता रहे हैं, और कहते हैं, एक चोट सिधारिया जनम लनदाचा, एक कवचन गर कर जाता है, जिसकी पुन्यातमाने होती हैं, नाम ले लिया, सत्संग में जाना शुरू कर दिया, फिर एक दिन उसको भी प्रेड़ना हुई, एक मैं भी ग समय दे दो, तो कहन लगे नहीं, हमारा तुम उसकल से दाव लगया, हम अपना एक दिन नहीं दे सकते आपको, तो उस बहन दोसको लेकर गई थी, सत्संग में, जिसको दूद बंगा था उदारा उसने, उससे प्रार्षना की, उसने खुद ही कहा बहन, तु मेरे एक टाइम कर लोगी, क्योंकि उससंत मेना दो मेने वाड़ू क्या करते थे, और ऐसे घर होते थे, पंदरावीष उपदेशियों के, तो उस बहन ने फिर एक स्याम की सेवा दे दी उसको, के स्याम की सेवा तु कर ले, उस बहन की खुषी का ठिकाना नहीं, गुरुद एव के लिए ब बनाई सारा बोजन ट्यार कर लिया, उस हिसे में उसके उपर क्या रजा हुई, बुखार हो गया उसके, और इतना तेज बुखार हो गया क्यों सारी काप पह, बोजन ट्यार हो गया, जान की मत नहीं, और वाकी सब जाली हैो वहांदोस गुरूजेव के दर्शनार सजा करते थे उसने सोचा अब के बनेगी गुरू जी बुखे बैठे हैं संत और में जा नहीं सकती इतने वो पुत्तर आगया वो जल्दी क्यों आगया उस दिन उन्होंने सकीम बनाई कि अभी रातरी के समय और राज़ा के गर पे चोरी करेंगे वो चोरों के गुरों से मिल चुका था और जल्दी वो जन खा के तम वहां आजाईए कोई सथान नहीं हित कर लिया उन्होंने के रात को एक बज़े बारा बज़े सब सो जाते हैं और राज़ा के महल में चोरी करेंगे वहां राणियों के हर एक एक लाख रुपे के होते हैं और शेट हो जावांगे और नो पहले जा बैठों आपर कोई पीछा ना रह जाओं उसकी माँ ने कहा के बेटा मेरा एक काम कर दे तो ऐसे ऐसे मैंने उपदेश ले रख्या है और आज मेरी पारी थी और बोदन बना जिया मेरा बुखार बन गया बेटा देख अब उसने देखा आथर बगया है आखा मैं आपका दो बहुत ज़्यादा तेज बुखा रहे हैं तो इसलिए मैं आपसे प्रारत्ना करें बेटा आप ये आहर मेरा बोदन गुरुदेव को पहुंचा दे आसर में तो उसने सोचा तो आसर में जाओगा आठ बज रहे हैं आओगा यतने दस बज जाओगा एक देख आपकर मा तेरे बारें पतानी दुनिया क्या क्या कहती है यानि सो बातें सुना दी और वा माई रोन लाएगी बहुत बुरी तरह रोने लगी वा कहने लगी बेटा आज के बाद तुझे कोई काम नहीं कहूंगी तु मेरा यू कारिये कर दे आज-आज कर दे तु किसी तरह तु उसे ने सोचा या गहनी देर रोएगी चलो कहने लगा इल्ला मा दे उसने सोचा तु फटा फट दे गब आजए ये अब उस माई नचार कर रख्या था वो लेक बोजन से ला गया और वो बहन जब गुरुजी के पास जाती थी एक प्राथना क्रया करती गुरुदेव वो लड़का मेरे वाला बहुत दुखी करता है सराव पीता है बीडी पीता है काम करता नहीं और मैं थोड़ा बहुत कमाती हूँ उसमसे पैसे ले जाता है उसको भी सर्ण में लो परभू उसको भी सर्ण में लेना दाता है उसको सद्व देना अब ये प्राथना वो बार रो रो का क्रिया करती थी, प्रमात्मा गुर्देव कहते थे बेटी तो अपनी बगती करती रहे, कभी सुनेगा बगवान तरी, पर सर दह से लगी रहे, आन दे टाइम, अब वो लड़का बोजन लेकर पहुंचा, पूछा वहां दस बीस बगत बैठे थे के गुरु जी कहा ह महराजी कहा है, कि भाई नान गए है, सनान करके आएंगे, बैठ जाएंगे और भोजन खाएंगे, इतने महों महराजी आगे, प्रमात्मा ही थे बतों, साद रूरूप में, आका बैठी गे, और आके कहने लगे, कि महराजी ये उसका लड़का रहा, रमो नाम था उसका, र आई गी इसको, और वो रोध प्रारसना करती थी, आप उने शुन लिए उसकी, वो वेटा आया गया, इसका, बूजन ले आपका, अग ठीक है वेटा, बड़ी अच्छी बात हुई, प्रमात्मा ने सुन लिए उसकी, बहुत दुखी थी वो, बहुत अच्छा हो गया, कि कह बुलाओ उसको बुलाया, बठा दिया, अब संत जी ने प्रमात्मा ने सोचा था, कि इस बच्छे को कुछ ग्यान दे दो, इसकी बुदी ठीक हो जा, खानार सामने रखा था, महराज जी बतान लगे वेटा, मुनस जी उन प्रमात्मा पाने के लिए होता है, बगती नहीं क मुझे इतना बेहुदे डंग से बोला, तो महराज जी ने सोचा है, तो सच मुचे ने कमा, बेहन बेटी ठीक रोती है, इसको जमा पसू है, फिर अपना बोजन खा लिया, तो वो बैठा इसलिए रागे बरतन लेगे जाने है, वो बरतन लेगे और वो चल पड़ा, उसने जल्दी जल्दी चला कि लेट हो जया, बारा बजे पहुचना वह मंदिर में, जहां भी उनस्तान कर रखा था नहीं थे, जहां से चोरी करने जाना था, अब वो जल्दी जल्दी आ रहा था, रस्ते में कांटा लागया उसके पैर में, और कांटा लगके अंदर टूटी अब वो इतना पैर में दरद हो गया, उसका पैर टेक है निडंग से, लंग करता हुआ गर पहुचा और बरतन मारे फैंक है रसोई में, और ठती सुनाए अपनी मात ही, कि आज के बाद वेजना तू तू तेरे आसरम गया था, तू मरे पैर में कांटा लागया, उसने पैसे गए, तो वो पैर पकड़ का, आज के बाद तू भी नहीं जाना देख, मैं गया था जए मेरे कुई रूट कांटा लग गया, और मैं इधर मू करके भी ना सो हूँ आज के बाद, और आप भी मजाक रूआ पर हैं, अवा माई फिर रो अपने कर्मों को, क्योंकि बिन प्रमात्माँ जब आप प्रमिस्वर की सर्णमा आगे, और आपको कुछ भी हानी होती दिखे तो अभी अपजक्शन नहीं करना ची आपने, क्योंकि भगवान गलत कर नहीं सकते, प्रमात्मा कभी गलत नहीं कर सकते, जैसे हम ऑपरेशन थेटर में चलेगे, फिर डॉक्ट आपकी की सज़ा काटे मटलेगी आपकी, तो उसमा अपजक्शन नहीं होना ची ए, ना प्रमात्मा को कोई उलहना ची एक मने ये कर दिया और वो कर दिया मुझे फिर भी आनी हो रही है, तो उसका भी कोई कारन है वो, आपकी बहुत बड़ी बला टाल रहे हैं बगवान, अ आजी सथसंग में गया था, अब इन्हों कहते हैं, सथसंग में जाने से मुझे ये आनी हुई है, उस तरे गुरू के दर्शन करने से, आज मुझे ये काटा लगया, मेरा बहुत, उसमा नहीं सोच रहा था, मेरा दर ना सो गया, क्योंकि पैसे ना मिला है भी, अब परमात् को अपरेशन पूरा होगा, और थोटा सा कोई नाम ले रख्या है, थोटा सा कष्ट आएगा, नाम छोड़ेगे तो फिर रहे गया, दूराव तो अपरेशन थेटर में बाजगे उठके, वो बैंकर रोग बन जाएगा कभी ना कभी, वो अब माई फिर रहा बुरीत रह, क् कि रहा बगवान, यह बगवान आपने ऐसा नहीं करना चाहिए था, यह असर मजाएगा नहीं, यह कैसे सुद्रेगा, तो अपने आत्मा हमारा तो ऐसा सुबाह हो गया, जैसे ओंट का होता है, ओंट के ऊपर, कोई समान रखते हैं ना बठा कर, तब यह रोता है, और जब आप एसा ही करता है, अब बहुत बुरा कर दिया मरे गहला, अब तो अपन बज़न उतारे, तब क्यों रहा हो, तो रखें जब तब ठीक रोगग़ा उतार चाहिए, तो ऐसा सुभा हो गया हमारा परामात्मा हमारा भार उतारे तब आजसा सुद्र मॉर्गी प्र्मात्मा ह लेकिन सारी राद दुख ही वाग खूब रही कि वगवाना अपना ऐसा नहीं करना चाहिए था यू की हुए बता तो सुबह क्या हुआ कि रात्री में उसके जो मित्तर थे चोर उन्होंने कुछ दिर उसकी इंतजार करी और वो चोरी करने के लिए चले गए वो निजास का अब रादा के में नम चोरी करने का पारियतन करने लगे वो पकड़ दिये उतरात्यन कर दिये पेश राजा से आगबगवों यह ऐसे फुषक्फार हैं जब रादा के चोरी और ड़का डालना चाहते हैं तो आम जनता को यह क्या बक्सेंगे यह बड़े बहनकर खुषक्फा सूली की सुना दो वो चार पांच थे उन सारों को सूली की सजा सुना दी और उसके साथ एक और advertisement किया करते थे उनको गाओं नगर में घुमाया करते थे आसपास के ताकि ओरों को भी यह भै बने कि इन्होंने क्या दोस्त किया है क्या प्रहद किया इसको क्या सजा दी जा रही है तो इस तरह वो सजा उसकी गलेम लटका दिया करते पंपलेट बना के उन पर लिख दिया जाता था इस वक्ती न ये प्रहद किया जिस कारनसिस को आज ये सजा मिलने जा रही है वो तो गलेम डाल दिया और आगे आगे बैंड वाला चलता थे एक बाजा बजाता हुआ, डोल पीटता हुआ चलता था तो उस तरह का जो बाजा ऐसे बजता हुआ आता था तो घर से निकल निकल कर सब देखा गते थे किस ने क्या प्रहत किया है वो माने सुबह उसके पैर से काटा निकलवा दिया और उसके पट्टी ड्रेस कर रखी वो दोनों मा बेटा भी बाहर गली में खड़े हो गया अपने गर के सामने और उदर से वो आ रहे थे और पुलिस वाले उनसे के रहे थे तुम बोलो हम अप राधी हैं हमने राजा के डाका डालने की सोची थी चोरी करने की प्रियतन किया आज हमें स्याम को सूली तोड़ा जाएगा कोई सुनता हो हमारी तो ऐसा अपराद कोई ना करियो ये कुन से कहल वाज़ा रहा था और गुमा रही थे अब उस लड़के ने भी देखा अकि ये तो वह मित्तर है आपके और उसके मन माया कि ये परमात्मा यदि कल कांटा ना लगता तो मैं भी इनके साथ होता और मुझे भी आज सजा मौत होती अब फिर सोचता हूँ बालक नादान रोता है वगवान मेरी तो मौत होती मेरी मा का क्या हाल होता मेरे पीछे से अकले अकेली है कोई बहन नहीं कोई भाई नहीं कोई इसका और पती नहीं मेरा पेता नहीं तो जब मा तो ये देख कर अंदर आने लगी तो जाकि अपनी मा के सीने से लगका वो लड़का बुरी तरह रोने लगया उसकी माँ ने कहा बिटा अब क्यूं रो रहा है तरा पैर का कांटा भी निकलवा दिया अब क्यू रो रहा है तब उसने कहा कि माँ आज धन्य है तेरे गुरू का धन्यवाद करता हूँ जिसके कारण आज तेरे बेटे की जान बचंगी कि मा अगर मैं कल नहीं जाता अपका गुर्देव का बोजन ले करके और ये दी मुझे काटा ना लगता अज तरह बेटा सूड़ी तूटता सजाए मौत होती मुझे तो मा ने कहा बेटा नालाएक ये बात क्यों बोला है तो मुझ बंद कर अपना मेरा बेटा क्यों सूड़ी तूटता मेरा बेटा कुंसा चोर थोड़ा ही है तो उसने कहा कि मा तरह बेटा चोर भी था मैं चोरी भी करता था और मैं इनके सास जाना था तो वा मा रोनला गिरे निकमे तो चोर भी हो गया था हकामा मैं चोर भी हो गया था अराद से मैं किसम खाता हूँ कभी कुछ भी अपराद नहीं करूँगा और आपके गुरुजी से मैं चल करूप देश लिएँगा मेरी जीवन रिक्षा हुई है तो पुन्यात्माओं करे करावे साईया मन में लैर उठा और ददूसे दरजीव के आप बगल हो जा कभीर साहिब कहते हैं सोचल सीधर मैं करूँ अपने जनके काज ना जाने केस कारण बनाज़ दो उसको अपने स्टरनों में लेने के लिए तो ऐसे सत्गुर सर्ण में आने से आई टले बला जब हागे में मौत हो वाकाटे में टल जा पुनात्माओं ये कथाएं नहीं हैं ये सचाईयां हैं करके देखो इस प्रमात्मा के वो पर विश्वास करो कभीर भगवान पर ये प्रमक्सरब्रम है सारी सर्ष्टी के मालिक है राम नाम रटते रहो राम नाम रटते रहो जब तक गट में प्राणे कभू तो दीन दयाल के है भनक पड़ेगी आने अब उपदेश लेने के बाद आप जी ने आखरी सांस तक बक्ती करनी है कहते हैं जैसे कोई गेम है खेल रहा है बचा तो उस गेम के लास्ट गेम तक लास्ट मैच तक उसने सतरक्ता से और नियमित खेलना पड़ेगा तब वो सफलोगा तो पने अत्मों यहां हम इस काल के लोक में हैं और हमने यहां से मोक्स प्राप्ती के लिए ही जीवन प्राप्त हुआ है यह मनुस जीवन केवल मोक्स प्राप्ती के लिए है यह समझ लो कि हमारे जनम और मर्टू का रोग लगा हुआ है और हम इसके ट्रीटमेंट के लिए कोई दूसरा साधन अपना रहे हैं तो वो हॉस्पिटल गलत हैं वो तरीके गलत हैं जनम और मर्तु के और पाफ कर्मों के नास करने की जो आसदी यानि मंतर जाप विधी सास्ति विधी ट्याग का जो मनमानी की जाती हैं वो विर्थ हैं अब आपको यहां इस जनम और मर्तु के रोग को जड़ से निकालने वाला यानि नास करने वाले हॉस्पिटल में परवेस मिल गया आप यहां अड्मिट होगे वे और आपको छुटी तभी मिलेगी जब आप सवस्थ हो जाओगे तो आप सवस्थ हो जाओगे तो यहां से चले जाओगे क्योंकि यह तो होस्पिटल है जिनका रोग रहत मिल रही है वो थोड़े से सुखी महसूस कर रहे हैं जो दौईयां यह मंतर जाप गलत कर रहे हैं उनको कोई रहत नहीं मिल रही है वो इस वो उस्पिटल में भी दुखी है संसारोपी उस्पिटल में तो आपको वो डॉक्टर मिल गया जो इस उस्पिटल में सबसे अच्छा ट्रीटमेंट करता है और सही कारगर दौई हैं तो इस में से रहना ही नहीं यह तो आस्था अटानी पड़ेगा आपने अपने मन से निकालना पड़ेगा यह लोग ठीक नहीं और इसके लिए इस ग्यान को अधार बनाए आप के पास जैसे पिछे भी बहुत से उधारन है और कई ताजी गटना गट जाती है वो याद ज्यादा रहती ह आज हम कहां रह रहे हैं इस जूटे सुक को सुक है यह मान रहा मनमौद है यह सकल जबी ना काल का है और कुछ मुख में कुछ गोद है हम काल के लोक में रह रहे हैं सरपुरस यह काल है ब्रहम इसी को कहते हैं जो गीता बोलते समय गयर में धैके 32 स्लोक में कहता है रजुन म काल हूँ सभी को को खाएंगा सभी को मारऊंगा नास करूँए इन इव धांगा तू ना लड़ेगा तो भी मुने मारएं देना है इनको वह स्विम कहता मैं काल हूँ वो सर पुरिस है वो ब्रम है वो शीरी कर्णंजी में परोईश करका बोल रहा है वो ऐसी अलोकी करम करता गीताजी दहाय नमर चार के स्लोक नमर पांस और 9 में ये कहता अरदुन तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके हैं शिरी करसंजी मैं बोल रहा है वो प्रेट की तरह तो नहीं जानता हैं और 9 में स्लोक में कहा के मेरे जनम और करम अलोकिक हैं इसके करम अलोकिक ऐसे हैं कि यह दूसरे में पर्वेश करके बोलता है और उसमें पर्वेश करके अपने सारे काम कर जाता है श्वम पर गटनी होता अपने साकार रूप में गीता जे देह नमर साथ के स्लोक नोबर 24 पतिस में कहता है कि अरदुन ये बुदी ही नरसमुदाय, ये मुझे करसन मान रहा है, वक्त रूप में आवेक्ट हूमे, मैं गुप्त रहता हूं, और मुझे आवेक्ट को ये वक्ती आपनम मन्यते, ये वक्ती रूप में करसन मान रहे हैं, I am not करसन, करके अपना काम करता हूं जैसे विश्णु प्राणमा आपको कई बार दिखाया है कि पुरुकुत्स के स्रीर में प्रवेश करका इसने गंद्रहो का नास कर दिया खुद कहता है मैं उसमें प्रवेश करूँगा और फिर मारूँगा उनको तो ऐसी अलोकी करम करता तो स्रीकर उसका उत्पत्य की है उसने आके बता है कि ये काल है इसको सराप लगया हुआ है एक लाख मानो स्री धारी प्राणियों का निताहर करने का तो ये इस लिए तुम्हें यहां पाले हुए है जैसे कोई पुल्ट्री फारम खोल रहा हो उसने अपने तीन नोकर ला रखे हैं ए एक तो मुर्गी मोल लाके वहा रख दे और दूसरा उनकी देख बाल कर रहा है उन्हों तुझे ताजे निकाल दे है और तीसरा वहां से मुर्गे पकड़के दणी के पास पहुचा दे है अक ले खा ले तू तो ये तीन विवस्था इसके पूत्र कर रहे हैं रजगुन ब अधार माजी के आधार से तो हम यह संतानौत पत्ति करते हैं राज पाट गया हैं सबी विवस्थाओं को पराब करने की चेष्टा करते हैं और सत्त विश्णु जी के सतोगुन के परभाव से हम एक दूसरे में ममता रखते हैं एक दूसरे के हम ओपर अधर मोह होता है और तीसरा जो अगую भॉण शिवजी जो हमारा मार करके यहां से काम तमाम कर दीता है और इन की हम पुजा कर रहे थे तो ऐसे प्रभातमा कैते हैं यो एक लाख मानुस दार प्राणियों का नित आहर करता है इसके अंदर एक सुक्सम स्रीज ए सत्थौल स्रीज के अदर इस सथुल स्रीर के माध्यम से जीतने भी अच्छे बुरे एक्रम ये करता है अच्छे बुरे आहार करता है जैसे सराब माज तमाख को बीडी से गिट सोफन करता है तो उसका सुक्सम श्रीर में लिप्त हो जाता है और उसको फिर उससे छुड़वाने का तरीका बना रहा है अस्तपत सिला पर भून के वहाँ जीव मरते नहीं लेकिन तंग इतने होते हैं पूछो मत उनको फिर करमाधार से बेज देता है ऐसकल इसको वह समदना बहुत आसान है जैसे आज अधकल एक ऐसी ऐसे तरीके अपना रखे हैं अन्होंने मच्छी का तेल निकालते हैं समुंधर के किनारे एक मचीन लगा देते हैं उनको एकदम मच्छी ओन को पकड़ते हैं तो समूदर से निकालते हैं तुरें तो मशीन में डाल देते हैं और मशीन में ऐसी बुरी तरह उनको उठा पटक करते हैं सेकंडरो में ही उनमें से तेल छुडवा लेते हैं और फिर उनको फिर फैंक देते हैं जीवित रह जाती है तो ऐसे वो वहां गंद निकाल लेता हमारे अंदर से उस तपत सिलाप हमें बून के तर्फाक है और फिर हमें बेज देता है जाओ तुम अपने करमादार से करम करो तो जिसका भागे भोगो तो यहां यह रहने का स्थान नहीं है अब जैसे कोई सेठ है कितना ही पैसा उसके पास अच्छी बड़ी इंडस्ट्रीज है या कोई मंतरी है मुख्य मंतरी है पर्धान मंतरी है अब वो कितना सुखी है और उसकी मरत्यू हो जाती है तो क्या सुख था उसको के सुख होया यो क्योंकि सारा जीवन वो व्यक्ति संग्रह करने में लगा रहता है उससे फिर कारकोठी बनाने की नीत अपनी बनाई रखता है संपती जोड़ दूँ ये कर दूँ तो यहां तो हम रही नहीं सकते यहां से दिल हटाने के लिए ये फारमूले अपनाने पढ़ेंगे ये बातें सचा ही है लेकिन याद राखनी पढ़ेंगी ये परमात्मा कहता है कि सारा जीवन ये परानी संपत्ती और संतान के ही लिए अपना जीवन ने चाहर कर जाता है और संपत्ती जोड़न की नियत इसकी खतम नहीं होती इसके मरे जास ही हो लाश्ट में भी नो सोचा कुछ दंदा ही करता रहूं जब तक आथ पैर चलते और प्रमात्मा के लिए भक्ती का टेम समय इसके पास होता नहीं अब जैसे एक बहुत बड़ा उद्धोग पती था सारी उस्था थी अपने ही हलिकॉप्टर में गिरका मर गया अब जब तक उसके पुन थे तब तक तब तक तब वो सारा ठाट बाट से हलिकॉप्टर में चला है था और जिस दिन वह बैटरी डिस्टारत होगी पुन समाप तो गए अग्या चारदर था नहीं ठीक साधना करनी रहा था तो उसका जीवन पूरा हुआ अब क्या बनेगा कुत्ते की यो निप्राफ्ट करेगा वो तो क्या है ये लोग कहां रह रहे हैं हम ये दोखा के रखे अपने साथ अब जैसे पीछे आपने देख्या था सुना था एक पोलेंड देश का पूरा मंत्री मंदल जिसमें 95-96 व्यक्ती थे एक जाज में बैखकर जां थे किसी का दुख व्यक्त करने है सोक व्यक्त करने हैं किसी की मरतू पर और आप पमर गे 95-96 थे सारे के सारे एक कज़ दन, 11 सेकड़ में खतम हो गए है कोची एक्षनों में उनकी कितनी आसाइं थी कितनी उमिद थी उन रोगों की अब कहां गई वो जो काम करना थे समुनस जी उनसे वो तक्या नहीं भूत बने फिरेंगे किता है पीछे दो साल तीन साल पहले की बात है पेपर में आया था समातार पत्रों में एक बहुत बड़ा राजनेता था उसके साथ पान साथ उसके चेले चप्टेर वो अलिकप्टर में जावा था वो अलिकप्टर से मरगे अपड़ के अक्शिडेंट हो गया उससा मरगे वो पांचों से हुड़े बूत बन रहे हैं पूरे गाम न दुखी राखें और फिर उनका जनतर मंतर करवाए तो उन्होंने कहा मारा मैल बनाओ वो एक चबूत रहा बनाओ उनकी पांच इतने इतने हैं वो बना रहे हैं नरे नरे अलग अलग आप वो वहां को ठी बनवा रहा है और वक्ती करने थी वो करी नहीं गई अज वहां बूत बना फिर रहे हैं ऐसे है कि इसका अंदर परदेश के मुखे मंतरी हेलिकप्टर में जाओं थे अब जो मुखे मंतरी है उसकी कितनी उमंग और कहां कहां उसकी पार्टियों के इंतजार होती है यहां इंगे और वहां उसका यह नहीं पता और कहां मर्या हुआ पड़ा है तीन दिन मां जाकर लास मिली थी उसकी ऐसे हैं अरुना चल लगा एक मुखे मंतरी साथ दिन मां सव पाया था उसके टुकडे टुकडे वे गादर दिशीटें थे और कई साल पहले की बात है एक पंजाब और हिमाचल परदेश का गौवर्णर था और वो जा रहा था अपना गौवर्णर पद पर होते होते उसने सोची रेटार्मेंट नेकटारी है तो इलिस्टेशन पर है कोई बढ़ या पारक बना बढ़ या उसा पलाट खरीद तीन क्रोड रपिये अपने हलिकप्टर में लेकजा रहा था और पहले ये सोचो के नोट थे अजार पान से के ठेक हो नी और तीन क्रोड तो बहुत हो जा है में पूरा एक जीप में आव तीन क्रोड ये सोचो के नोट थे अर अलिकप्टर में बढ़ पलाट की साही देन जा था परचेज करन जाव था साथ में परिवार था अक्सीडेंट गरस्त हो गया अर वो नोट कीता गया उड़ते अंड उड़ा गडरी उठागे देगे उन और भेड खाओन उनके कागचान अर वो वही मेर गया परिवार का लेनास हो गया अब चैट ले उसना इली स्टेशन में उड़ा की बूत बन अंड़ गा या कि तचू आपन गड़ के खाओगा अब सारा जीवन खो दिया जो काम करना था मुन उस जीवन से वो करया नहीं पिछले पुन थे इतने सारे ठाट रहे पुड़े बड़े पद प्राप्त हुए और जबागे चारदर लगा नहीं वा बैटरी डिस्टार्द होई जब ये दुरुगती उतिस प्राणी की ये भगवान हम सभी के लिए संदेश देता किसी एक विक्ती भी से इसके लिए नहीं हमारे साथ भी यही बनेगी जाम बक्ती नहीं करेंगे उसके लिए क्या बता है कि राम नाम रट ते रहो राम नाम रट ते रहो जब तक घट में प्राणे कभू तो दीन दयाल के है भनक पड़ेगी कान किसी भी सद्गरंथ को आप उठा कर देखिए का तो सद्गरंथ है श्रीमत भकुत गीता में कहा कि अरदुन आठ में जाए कि पांच और साथ सलोक में ये सरपुरस गीता ग्यान दाता कहता है तो मेरी भक्ती करनी है तो मेरा बजन भी कर और युद भी कर मुझे प्राप्त होगा अब इसका कहिए उठाद का तात पर यह है कि मेरी सरण में रहना है तो मेरे ओम नम का जाब कराइब कर ने ऐखिए उठी मितिया के ओम इति एका क अखुरम बिर्म विहारन मामन उसमरन ये प्रियाती तजंदेहम सायाती परमामकदेम मुझरम का के और एक ओम अक्सर ह नथिंग अल्स ये बाकी के जो मंतर जाब किये जाते हैं और ये नाम नहीं है और ये मनमुखे मंतर हैं ये कोई मंतर नहीं जाब करेंगे और तो इस तरह कोई दो अखर बना लेता एक अकसर को तो वो भी ठीक नहीं जाब है यानि इस मंतर को छोड़के ये सरपुरुस का मंतर है कहता है मेरा तो के वले को मंतर है नथिंग अल्स और इसको अन्तिम सांस तक शरी छोड़ने तक जो टाकर समन्द करता हुआ जाता है सहयाती परमाम गतिम जो ब्रहम से यानि ओम से मिलने वाली जो गति है वह परम गति यानि ब्रहम लोग है के वले इस ओम नाम से प्राप्त होगी लेकिन ये ब्रहम लोग परियंत गए हुए परानी भी जन्म अर्टिम आते हैं आठमे डागे सोल में इस लोग में गी ताजिम कहा कि ब्रहम लोग परियंत ये सभी लोग पुन्रा वरती में हैं यानि वहां गए हुए परानी भी लोट कर पुन अक्षीन होने पर परच्वी लोग पराते हैं और अन्य परानीों के स्रीरों को भी पराप्त होते हैं अब यहां अन्य वाद करता होने थोड़ी सी गलती की है आठमें जाएके सोल में स्लोक में उन्होंने ये किया है कि ब्रहम लोग परियंत सभी लोग पुन्रा वरती में ये तो ठीक कर दिया आगे लिख दिया कि मुझे पराप्त परानी का पुन्रा जनम नहीं होता ये अनुआद गलत है उस कार्थ ये बनता है कि जो ये नहीं जानते ने विद्धते अब विद्ध कार्थ के हैं नहीं होता विद्ध माने जानना विद्ध्या तो जो ये नहीं जानते मुझे प्राप्त होकर भी कुंते पुन्र जनम है उनका पुन्र जनम होगा जो ये नहीं जानते के बिरम लोग परियंत प्राणी सभी जनम मरतू को प्राप्त होते हैं पुन्रा वरती में हैं जो ये नहीं जानते मुझे प्राप्त होकर भी पुन्र है इसकारत तो ये बने है यदि उनकी अन्ने का जो नवात ये मन है कि ये कहा है गीता गैनदाता कि उनका फिर पुल नशुन में नहीं होता मुझे अपराप्ट हो कहए तो गीत जी अधध्यान नमर 4 के स्लोक नमर 5 और 9 में गीता जिद्धा जिद्धा नमबर दो के स्लोक नमबर बारा में और गीता जिद्धा जिद्धा नमबर दस के स्लोक नमबर दो में गीता ग्यान दाता कहता है कि अर्दुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुकी तू नही जानता मैं जानता हूँ तो फिर ये कहना कि मुझे पराप्त हो करके पुर्दनम नहीं होगा तो ये या अनुआद गल्द है बूल पाथ ठीक है समझ नहीं सके ये तो इस परकार तो यहां कहता है कि अन्तिम सांस तक आप ने ये साधना करनी पड़ेगी ओम इती एकाकसरम बिरम वहरन मामन समन ये परियाती तजम देहम शरीर सोड़के जाते समय तक बेराओम नाम का सिमन करता हूँ जाता है सही अती परमाम गतीम वो परम गती सुकों पराप्त होगा तो ओम से मिलनी है अप जातमाओ ओम से मिला हुआ बरम लोक में गया बिरम लोग में भी जाएं पाच है मरतू जनू हुआ तो ये पूरन ट्रीटमेंट नहीं हुआ इसलिए गीता जिद्ध है नमर साथ के सलोक नमर ठारा मगीता ग्यान दाता कहता है मेरी साधना भी अनुतमाम है मेरी गति यानि ओम से मिलने वाली प्रम गति भी अनुतमाम गति गतिया है क्योंकि इस मत अमर समाथ होती नहीं और फिर अगला दिनम फेर तारह सही बिरम लोग में गए फिर पुर्णरा वर्टी में फिर दिनम वर्टू में और साथ में ये भी कलियर कर दिया कि मेरी भगती करने वाले को स्यानती नहीं हो सकती आठ में जाए कि पांच और साथ में कहा हर दून तुम मेरे ममन वाला बन मेरा भगत बन और युद भी कर तुम मुझे ही प्राप्त होगा डॉंट वरी